अब पाच पास लाक रुपिया प्रतिकरिवार को पिर्दा गाउं शोक में डुबा हुआ है शोक में इसलिए डुबा है क्योंकि यहां के रहने वाले बेटे जो है वो लापता है मृत है यहां भी भी जिंदा है इसे लेकर के ना तो प्रबंधन कुछ बता रहा है नहीं प्रशासन कुछ बता रहा है मैं लगतार उन परिवार वालों से मिल रहा हूं जो पिडित परिवार हैं जो लगतार रो रहे हैं बिलक रहे हैं लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है दिखें मैं ये पूरा अब दिखाए किशन ये पूरा पिर्दा गाउं है और मैं लगतार उस जगह पर जा रहा हूं उनके परिवार वालों से मिल रहा हूं जो लोग जो मजदूर वो Special Blast Factory में काम करने गए थे हर दीन जो है अपनी जान को जोखिम में डाल कर वे लोग बारूद से खेला करते थे क्योंकि बारूद वही है जो बड़े बड़े पहाड़ों को तोड़ने में इस बारूद का इस्तमाल किया जाता था समझे आप इस बात से अंदाजा लगाईए कि यह कितोना खतरनाक काम था और इसी खतरनाक काम को करने पिर्दा गाओं के जो लड़के हैं वो काम पर जाते थे किसका गहर है भी आई है यह इसका मामा का घर है यह किसका आप विजय दूनों के मामा का घर है आप कौन हो नहीं सक बड़े पापा हूं जए कुछ पराज मैं इसका मामा हूं है अब है यह इंग है अबर्ण मैं आप है कि अच्छों हो गया है किसी से से होगा कोई मिल मिल रहा है रिस्पांस जिस परकार से होना चाहिए इनर्जी वो नहीं मिल रहा है जब कार इतना सो है इतना सुल्वहत पतानी पाहिए अड़ बजे घरना को बारा बजे एक्टिवेट हुआ तब प्रकार अड़ तालीस घंटे से ज्यादा का समय हो गया है अभी तक बॉड़ी पार्ट्स कुछ में कुछ कुछ नहीं मिले हैं हम उसी की दिजार में है कि नहीं कि बेल लग गया है वहां से फारेंसीट चेखोगा तब दो-चार दिने इस परश्ट कोई नहीं बता पार है कि कब क्या ह होगा है कि आप लोग को अभी तब कुछ भी जानकारी नहीं है कि कब उसका बाड़ी पार्ट से मिलेगा है कि तुक्रों तुक्रों बढ़ गया है कि अब लोग गया है कि गटना हूँ है कि चार किलो मीटर है बता ये लब उसका ओजो धमाका हुआ जो हम लोग CCTV कैमरा में भी देखेगी धमाका इतना जवर्जस्था की पर खच्चे उड़ गया जो भी वहाँ यूनिट अलग अलग रहें कितरे यूनिट थी यूनिट थी यूनिट अन्दर का कुछ जानकारी है ए यूनिट अन्दर का बारूद जीस यूनिट में धमाका हुआ वहां बारूद असमें वह पीटेन नाम का है पीटेन बहुत जोरदार होता है प्लास्टोस के अ नया प्लांट है अब शाल भर निग्वाए साथ कि आगे क्या होगा आगे क्या बता हुए क्या होगा इंतिजार कर रहे हैं मातर उसके सिवाए हपन कुछ नहीं करकते हैं पांच लाख मूँ आपजा देदिए सासन तो बोल दिया है वो ठीक है प्रबंधक की और से कोई यह नहीं है कोई सासन का आदमी आया नहीं अभी तक प्रबंधन वाले घर पर नहीं आया भी तर कोई नहीं आया है कि कंपनी उजार पड़ा है कोई नहीं प्रबंधन नहीं आया न प्रफार प्रसाद मालिक हो गया या सुपरवाइजर हो गया या कोई भी ऑथोरिटी आप लोग से संपर किया वोई संपर करनी है कोई नहीं कि झाल झाल बोडी पार्ट्स तो मिले हैं जो मलबा गिरा जहां यह पूरा ब्लास्ट हुआ एक यूनिट दो मंजिला बिल्डिंग था और अचानक इतना बड़ा ब्लास्ट हुआ कि उसकी जो लप्टे थे उपर उपर तक नजर आई आग की परिजन हैं मामा हैं चाचा है भाई हैं सब इंतजार कर रहे हैं कि कम से कम जो उनका लड़का गया था उस ब्लास फेक्टरी में उसका कम से कम उन्हें body parts मिल जाए जो शत्विशत हो गया था उसका body parts मिल जाए ताकि कम से कम अंतिम संस्कार किया जा सके घर में बच्चे बैठे हुए हैं पूरा घर देखिए मातम में डुबा हुआ है एक बार किशन आईए एक बार बाहर दिखाईए कि किस तरीके से महिलाएं यहां अपने घरों के बाहर बैठी हुई है यह पूरा गाओं का महौल है सब जानना चाहते हैं कि आखिरकार उस दिन क्या हुआ था कैसे ब्लास्ट हुआ था कहा है इनके गाओं के रहने वाले जो लड़के उस दिन काम पर गए हुए थे यह पूरा घर दिखाईए आप हां आ रहा हूं यह पूरा घर दिखाईए आप कि यह घर जो है विजय देवदास और पुषपराज देवदास का घर है कि क्या देखार है यह है अधिर देखे हम विजय देवदास और पुषपराज देवदास के घर के अंदर घूस रहे हैं और आप देखी कि घर में आम तोर पे जब अभी हम सुभा में पहुचे हैं आम तोर पे यह समय होता है नाश्ता बनने का चाय पानी बनने का और लोग जो है एक दूसर से बातचीत करते हैं सुभा बैठके कि क्या कुछ कैसे काम पर जाने का समय होता है लेकिन आज इस घर में रोनक नहीं है आज फर में मातम का महाल है जिस घर में लोग रो रहे हैं बिलख रहे हैं पूछ रहे हैं कि आखिर मेरा बेटा कहां है जो कि अभाइम तीन की नोगे लुए इटेखाँ कि आख गलता मरूई साहरा नी जड़ी कर दो और इसे अद। कि अधनी भी खं़ महा जो रहा हूं का माँ सखाम य था फर इस अधिक अधाम जया का इस पर अब जो जो रहा का एफ नुदीम झाल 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 मरगम पनीङ होना जाय केके आवल के हमा पनी नहीं होना जाह केके तेल पास थान जो के घएख पनी बन्वाये लड़ा जाना थैं करणा ने जाना थैं तो नाचाहिए यही बोल तो यह लोग बना अथरी से तेला नहीं हो ला हमार गारूं काम पानी के कि अवोल के हैं तब बड़े बड़े आदमी मन मिले मिले उब बेटा हो तुमा लिखे पड़े हैं दो मुत रखकल है और हमार मन के दो अपड़ के भाई गाउ हां हमार मन का कर है वह लोग लड़े हां पर नहीं मानें भीतर भीतर सब कंपानी बनवाई है कि अपर के कि लिए भाई है कि दिखे एक नानी का दुख दर्द जो है वो सामने निकल कर आ रहा है कि कि देखे मैं इस घर में आया हूं और मैं आपको बता रहा हूं कि मुझे इस तस्वीर को द खाने में काफी डर लग रहा है क्योंकि मैं यहां घड़े रहके एक शब्द भी यहां बोल पाना बहुत मुश्किल है बहुत कठीन हो राज मेरे लिए क्योंकि इससे पहले मैंने यह मंजर कभी नहीं देखा क्योंकि एक घर में दो दो लड़के की मौत हुई है हम ऐसा इस कि विजय देवदास और पुषपराज देवदास दो लड़के गए थे इस घर के काम करने लेकिन आज दोनों लापता है कि का लिए यह तो बता दीजेंड क्या है यह तो बता दीजेंगे जो मेरे को जो मिली है वो चीज मेला है अबिप अब अभी पांच पास लाग रुपए प्रति परिवार को जो लिया गया है वह तरब से पांच लाग यह कंपनी का आपने के तैसिल दार है यह ना कलका लेक्टर साब जो घोशना किये थे उसके एकारडिंग अपन लाए तो आपने कंपनी को भोला की नहीं प्रश पांच लाग रुप्ए जो है पंपनिक के तरफ से तैसिलधार जो है लोगों को देने हुए आए उए थे यहां पर लोग काफी आकरोशित थे जब तैसिल दा रहा गए तो लोगों को Allid एक पांच लाग दर के कमपनी कुटिला रहा है कि हमारा घर माहे तब तुमना पर शवान करें है ऐसे आए ओ शासन कुपली प्लाग देहाने हमानोल अलगशा नहीं करता है शासन कुझीला जरूल बंद है दिला ऐसे मान भो निला कि हिस्त पांच लाक की कि एइसे आप प्राइवेट कंपनी के तरफ से और लोगों का आरोप यह है जो प्राइवेट कंपनी के तरफ से अभी तक कंपनी प्रबंधन से वह बोले हैं लेकिन उसका कोई स्टेटमेंट नहीं है उन लोग के अंदर अंदर बात हो रहा है ठीक वो लोग एक वह अपने मुझ से बोल दे एक स्टेटमेंट होता है अपने मुझ से बोल दे तो आदमी को पता चलेगा लोग अंदर अंदर जो बात कर रहे हैं वो तो दोनों प्रसासन और उनको पता है पिर्दा गाओं में हैं और यहां दिखें इस गाओं के जो हैं तीन से चार लड़के जो हैं इस पूरे घटना में प्रभावित हुए हैं और नहीं लेंगे क्योंकि प्रबंधन जो है इसमें बहुत बड़ी प्रबंधन के लापरवाई है लोग आक्रोशित होकर जो है तैसिलदार को भी घेरें यह यह बताएए जनपत साहब आप प्रशाषन के तरब से उनको आना चीए था जो उप्मुक्यमंत्री जी ने घोष्णा किया था कि हर परिवार को पांच पांच लाख रूपय देना है वो उनको लेकर आना चीए था ना कि वो क्या किया है बारूत फेक्ट्री के एजेंट की रूप में 5 लाख रूपय लेक प्रभावित होए जो भी पीडित परिवार किसी के घर नहीं पहुचा है न प्रबंधन में अभी तक नहीं पहुचा इतनी घटना होने के बाद भी चुपी साधे क्यों बैठे यह बहुत बड़ा घटना हो जाता है और कमपनी का प्रबंधन सुध तक नहीं लेते हैं एक कमपनी का प्रतिनिधी जो है इन गाव वालों से मिलने नहीं आता है जो पीडित परिजन है उनसे मिलने नहीं आता है कि उनके दुख में शामिल होने नहीं आता है कि आखिरकार जो यह सब पूरा घटना हुआ है इसमें जो लोग प्रभावित होए जो भी पीडित परिजन है उनसे उनका हाल चाल जानने तक कोई नहीं पहुचा लेकिन जब अभी तहसिलदार जो हैं कम्पनी प्रबंधन के तरफ से 5 लाग मुआपजा का राशी देने पहुचे थे लोगों ने साफतवर पर आरोप लगाया कि शास के प्रतिनी धी है वो एक नीजी कम्पनी का पैसा लेकर कैसे आ सकता है यही आरोप है देखे हम पिर्दा गाउं में है और लोग जो है सडकों पर आ निकले हैं क्योंकि आज पूरा गाउं एक है इस दुख के घड़ी में सेवक राम साहू जो इस पूरे घटना में सबसे पहले नहीं कि पुष्टी हुई थी प्रशासन के तरफ से कि इनकी घटना में मौत हो गई है आप देखे मैं आपको पूरा इस गाउं को दिखाता हूं कि कैसे इस गाउं में जो है पूरा लोग आज आक्रोशी था आक्रोशी इसलिए है क्योंकि घटना ही इतनी बड़ी है जुर्ग सब पूरा गाउं आज खड़ा है पीडित पड़िवाइर के साथ और बोल रहा है कि हमें न्यायदो न्यायदो देख रहे हैं आप यह है पूरा घर का हाल उस घर में आजए सेवक रमसाहूं जी के घर में चलते हैं और देखते हैं कि घर को भी हम आपको दिखाते हैं कि जिस घर में आज मातम छाया हुआ है इसी घर के सेवक रामसाहू है जो है घटना में उनकी मृत्ती हो गई घटना में उनकी पूरा परिवार है अब यहाँ पर जो है कि यह पूरा जो है सेवक रामसाहू का घर है परिवार जो है थोड़ा नाराज है अभी आक्रोशित है क्योंकि परिजनों को जो है उचित मुआपजा या फिर उचित जो कारवाही होनी चाहिए मौत के बाद वो नहीं हुआ है यही हाल है कि देखिए अभी यहाँ पर परिज आप लोग को वापजा देने आए चिता है उसको हम वापस कर दिया करेंगे जो 5 लाग दिया है लेकिन कंपानी तरफ से चेक लिए काया था हम लोगों असुकार है नाखुस है क्योंकि हमसे बात हुआ था क्योंकि जो आप लोग सोचेगे हम उससे ज्यादा देंगे इस कार हम साहु देखे जिसकी प्रशासन ने पहली पुष्टे की थी कि उनकी मौत हो गई है उनके भतीजा है हमारे साथ और अब कलियू जो है उनका क्रिया करम किया जा चुका था आज अस्थी उठाने अब यह देखे पूरा महिलाओं की भीड लगी हुई है यह पूरा परिवा प्रशासन के तरव से प्रशासन के तरब जो जो पांच लग मौ जबर देन में एलान किया है उससे स्विकार करेंगे लेकिन कमपणी के तरफ से पांच लंग मौ जबसके ले आज जनों का कह रहे हैं कि इतनी बड़ी घटना हुई है और अभी तक जो है मेनेजमेंट जो है इस पर सूध नहीं लिया है तो आखिरकार हम मुआपजा क्यू लिव कैमरा परसंग किशन के साथ हन मोलतीवा रिविस्तान यूज